Keyboard Basics, Module 1, Input.
जब हम कंप्यूटर को कोई इंफॉर्मेशन मुहैया करते हैं तो वो कंप्यूटर की इनपुट कहलाती है। जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया कि जो चीज़ कंप्यूटर को इनपुट देने के लिए इस्तेमाल की जाती है उसे हम इनपुट डिवाइस कहते हैं। इस सेक्शन में हम आपको एक अहम इनपुट डिवाइस के बारे में तफसील से बताएंगे।
Keyboard Basics, Objectives.
इस लेसन को करने के बाद आप जान जाएंगे कि कीबोर्ड क्या है, कीबोर्ड पर मौजूद मुख्तलिफ कीज़ कौन सी हैं और इन कीज़ से क्या काम लिया जा सकता है।
जैसे कि हम कागज़ पर कुछ तहरीर करने के लिए कलम इस्तेमाल करते हैं, उसी तरह कंप्यूटर में कुछ लिखने के लिए हम जो इनपुट डिवाइस इस्तेमाल करते हैं उसे कीबोर्ड कहा जाता है। अब आप मुख्तलिफ किस्म के कीबोर्ड देख रहे हैं।
हर किस्म के कीबोर्ड पर तमाम बुनियादी कीज़ मौजूद होती हैं। हो सकता है कि कुछ कीज़ की लोकेशन आपके कीबोर्ड पर मुख्तलिफ हो।
ये वो कीबोर्ड है जिसके बारे में हम आपको बताएंगे।
इसे कीबोर्ड इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये एक बोर्ड है जिस पर कीज़ या बटन लगे हुए हैं। इनमें से कुछ कीज़ का साइज बाकियों से मुख्तलिफ होता है।
कंप्यूटर कीबोर्ड एक आम से टाइपराइटर जैसा होता है जिसमें कुछ इजाफी कीज शामिल होती हैं।
कीबोर्ड पर लगी हुई हर की एक मुनफरिद किस्म की इंफॉर्मेशन कंप्यूटर को देती है।
Process of key pressing. Keyboard keys को उंगली की मदद से दबाया या प्रेस किया जाता है और फिर छोड़ दिया या रिलीज कर दिया जाता है। इस अमल को की स्ट्रोक कहते हैं।
इस बात का ख्याल रखें कि कीबोर्ड की किसी की को दबाते हुए उस की को एक मर्तबा दबाना है और फिर छोड़ देना है।
अगर आप किसी की को मुसलसल दबाए रखेंगे तो देखें कि उस की का कैरेक्टर बार बार लिखा जाएगा।
कीबोर्ड ओवरव्यू। अब हम आपको कीबोर्ड की मुख्तलिफ कीज़ के बारे में बताएंगे।
जैसा कि आप देख रहे हैं कि कुछ कीज़ के ऊपर कैरेक्टर्स लिखे हुए हैं, जैसे ए, एस, डी, एफ वगैरह। इन कीज़ को अल्फ़ाबेट कीज़ कहते हैं।
कुछ कीज़ के ऊपर नंबर्स लिखे हुए हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं वन, टू, थ्री वगैरह। इन कीज़ को न्यूमेरिक या नंबर कीज़ कहते हैं।
इसी कीबोर्ड के हिस्से में कैरेक्टर और नंबर कीज़ के अलावा कुछ और स्पेशल कीज़ भी मौजूद हैं जो हाईलाइटेड नज़र आ रही हैं। इनको हम थोड़ी देर में तफसील से देखेंगे।
कीबोर्ड के बाएं जानिब ऊपर की तरफ अब जो हाईलाइटेड की आप देख रहे हैं उसके ऊपर ई एस सी यानी एस्केप लिखा हुआ है। ये एस्केप की कहलाती है।
ये कीज़ जो अब आप हाईलाइटेड देख रहे हैं, इनको फंक्शन कीज़ कहते हैं। इनके ऊपर F1, F2, F3 वगैरह लिखा हुआ है।
अब हमें कीबोर्ड की दाएं जानिब चार कीज नजर आ रही हैं जिन पर तीर के निशान बने हुए हैं। ये एरो कीज कहलाती हैं।
ये देखिए, कीबोर्ड के बिल्कुल दाएं जानिब आपको कीज़ का एक सेट नज़र आ रहा है। इसे न्यूमेरिक कीपैड कहते हैं।
ये कुछ और कीज हैं जो कंप्यूटर पर मखसूस काम करने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, जिनकी तफसील हम कुछ देर में देखेंगे।
कीबोर्ड के दाएं जानिब ऊपर की तरफ आप तीन छोटी लाइट्स देख रहे हैं। ये लाइट्स कीबोर्ड की कुछ ख़ास कीज़ के ऑन या ऑफ होने की निशानदेही करती हैं। इनकी तफसील हम थोड़ी देर बाद देखेंगे।
कीबोर्ड डिटेल्स। आइए अब हम कीबोर्ड की अहम कीज को तफसील से देखते हैं।
कैरेक्टर कीज़। जैसा कि हम पहले भी आपको बता चुके हैं कि कैरेक्टर कीज़ के ज़रिए हम मुख्तलिफ कैरेक्टर्स या हरूफ लिखते हैं या इनपुट करते हैं।
स्पेस बार की। ये देखिए, अब आपको एक लंबी की नजर आ रही है। इसे स्पेस बार कहते हैं। असल में इस की को हम स्पेस बार इसलिए कहते हैं क्योंकि इसको एक मर्तबा प्रेस करके छोड़ा जाए तो किसी भी दो कैरेक्टर्स के दरमियान एक स्पेस या फासला हो जाता है।
मिसाल के तौर पर अब आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि हम वर्चुअल लिख रहे हैं। अब हमने स्पेस बार की एक मर्तबा दबाई है और इसके बाद यूनिवर्सिटी का लफ्ज़ लिख रहे हैं। गौर करें कि दोनों अल्फाज के दरमियान स्पेस बार प्रेस करने की वजह से एक कैरेक्टर का फासला मौजूद है।
नंबर कीज। देखिए, इस तरह नंबर्स लिखने के लिए हम इन नंबर कीज का इस्तेमाल कर रहे हैं। इन्हें नंबर कीज कहते हैं।
पंक्चुएशन कीज़। चूँकि हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में अपनी तहरीरों में पंक्चुएशन मार्क्स का इस्तेमाल करते हैं, इसलिए कीबोर्ड पर भी ऐसी कीज़ मौजूद हैं जिन पर पंक्चुएशन मार्क्स हैं।
अल्फ़ाबेट कीज के दाएं जानिब आप इन कीज को देख रहे हैं।
देखिए, अब हमने कॉमा प्रेस किया है और स्क्रीन पर कॉमा लिखा नजर आ रहा है। अब हमने फुल स्टॉप की प्रेस की है और स्क्रीन पर एक फुल स्टॉप नजर आ रहा है।
इन कीज के साथ हमारे पास दो ब्रैकेट कीज भी मौजूद हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं। देखिए, ब्रैकेट की प्रेस करने से स्क्रीन पर एक ब्रैकेट नजर आ रही है।
इसी तरह एक की बैक स्लैश के लिए भी है। देखिए, इस की को दबाने से स्क्रीन पर जो हर्फ आपको नजर आ रहा है इसको बैक स्लैश कहते हैं।
एंटर की। अब जो हाईलाइटेड की आप देख रहे हैं उसे एंटर या रिटर्न की कहते हैं।
इस की के ऊपर एंटर लिखा हुआ है और एक तीर का निशान बना हुआ है। हो सकता है कि आपके कीबोर्ड पर इस की के ऊपर खाली एंटर लिखा हो या सिर्फ तीर का निशान बना हो। असल में जब हम कीबोर्ड की मदद से कंप्यूटर में कुछ लिखते हैं तो एक लाइन ख़त्म होने से पहले अगली लाइन पर जाने के लिए हम एंटर की को दबाते हैं।
ये देखिए, आपकी आसानी के लिए कीबोर्ड के दाएं जानिब न्यूमेरिक पैड पर भी एक एंटर की मुहैया की गई है।
इस की का इस्तेमाल भी बिल्कुल वैसा ही है जैसा हमने अभी पहली एंटर की के बारे में देखा है।
आपके सामने हम वर्चुअल यूनिवर्सिटी लिख रहे हैं।
अब हमने एंटर की दबाई है। देखिए कि इस की को दबाने से कर्सर अगली लाइन पर आ गया है और अब हम जो लिख रहे हैं वो अगली लाइन पर नजर आ रहा है।
Exercise A one, characters and space bar की। आइए जिन कीज की तफसील हमने अभी तक देखी है उनकी कुछ प्रैक्टिस कर लें।
आपके सामने एक स्क्रीन मौजूद है जिसके दो हिस्से हैं। नीचे वाले हिस्से में आप एक कीबोर्ड देख रहे हैं। इस एक्सरसाइज में आपने जो भी टाइप करना होगा उसकी की आपकी आसानी के लिए कीबोर्ड पर हाईलाइट हो जाएगी।
स्क्रीन के ऊपर वाले हिस्से में आपने हिदायत के मुताबिक मुख्तलिफ कैरेक्टर्स टाइप करने हैं।
एक्सरसाइज के पहले हिस्से में आप वेलकम टू सीपीएल लिखेंगे।
इसके लिए सबसे पहले आप W की की प्रेस करें। देखिए नीचे कीबोर्ड पर ये की हाईलाइटेड है। प्रेस W।
अब ई प्रेस करें।
L वाली की प्रेस करें।
अब आप सी प्रेस करें।
O प्रेस करें।
अब की जिस पर एम लिखा हुआ है प्रेस करें।
अब E प्रेस करें।
स्पेस बार प्रेस करें।
T की की प्रेस करें।
ओ वाली की प्रेस करें।
फिर स्पेस बार प्रेस करें।
अब सी प्रेस करें
P की की प्रेस करें।
और एल प्रेस करें।
शाबाश! देखिए आपने वेलकम टू सीपीएल लिख लिया है।
Exercise 1B numbers and punctuation keys. Exercise के दूसरे हिस्से में हम कुछ पंक्चुएशन कीज की प्रैक्टिस करेंगे।
इसमें आप डेट और टाइम लिखेंगे।
इस हिस्से में भी आपकी आसानी के लिए जो की दबानी होगी वो नीचे दिए गए कीबोर्ड पर हाईलाइट कर दी जाएगी।
सबसे पहले आप वन की की प्रेस करें। देखिए, नीचे कीबोर्ड पर यह की हाईलाइटेड है।
अब आप फोर प्रेस करें।
अब जिस की पर फॉरवर्ड स्लैश बनी हुई है, वो प्रेस करें।
अब ज़ीरो प्रेस करें।
अब एट की की प्रेस करें।
अब आप फॉरवर्ड स्लैश प्रेस करें।
वन प्रेस करें।
नाइन वाली की प्रेस करें।
अब आप फोर प्रेस करें।
अब सेवन प्रेस करें।
कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपने 14 अगस्त उन्नीस की डेट लिख ली है।
अब जिस की पर कॉमा बना हुआ है उसे प्रेस करें।
जीरो प्रेस करें,
अब थ्री प्रेस करें। जिस की पर डैश बना हुआ है उसे प्रेस करें।
टू प्रेस करें,
अब फाइव प्रेस करें।
फिर डैश प्रेस करें।
फोर प्रेस करें
अब सिक्स प्रेस करें।
और आखिर में फुल स्टॉप प्रेस करें।
शाबाश, आपने पंक्चुएशन मार्क्स का इस्तेमाल भी सीख लिया है।
कॉम्बिनेशन कीज।
क्या आपको मालूम है कि कीबोर्ड पर कुछ ऐसी कीज़ भी हैं जो दूसरी कीज़ के साथ मिलकर इस्तेमाल होती हैं? ये कीज़ बाकी सारी कीज़ से थोड़ी मुख्तलिफ है क्योंकि अगर इनको अलग इस्तेमाल किया जाए तो कोई कैरेक्टर नहीं लिखा आता। इसलिए हम इन कीज़ को नॉन टाइपिंग कीज़ कहते हैं, यानी कि वो कीज़ जिनको दूसरी कीज़ के साथ मिलाकर इस्तेमाल किया जाता है।
जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारे सामने दो कीज मौजूद हैं। इनमें बाएं जाने वाली की नॉन टाइपिंग की है और दाएं जानिब एक आम कैरेक्टर की है।
अब आप देखिए कि इन कीज के कॉम्बिनेशन को इस्तेमाल करने के लिए हम पहले नॉन टाइपिंग की दबा रहे हैं। अब देखिए कि इसको दबाए रखते हुए हम टाइपिंग की दबा रहे हैं। इसके बाद हम दोनों प्रेस्ड की को छोड़ रहे हैं। ये तरीक़ा इस्तेमाल तमाम नॉन टाइपिंग कीज़ के लिए है।
ऑल्ट कीज स्पेस बार के दाएं और बाएं जानिब आपको दो एक जैसी कीज नजर आ रही हैं। आप देख सकते हैं कि दोनों कीज पर ए एल टी यानी ऑल्ट लिखा हुआ है। ऑल्ट ऑल्टरनेट का मुखफ़्फ़ है। इन दोनों कीज को ऑल्ट कीज कहते हैं। ये भी नॉन टाइपिंग कीज हैं जो किसी भी टाइपिंग की के साथ इस्तेमाल हो सकती है।
इन दोनों ऑल्ट कीज़ का काम एक ही है। ये दूसरी ऑल्ट की सिर्फ आपकी सहूलत के लिए है।
यूजिंग ऑल्ट कीज फर्ज करें कि हमें कोई काम करने के लिए ऑल्ट की को F के साथ इस्तेमाल करने की जरूरत है। देखिए, आपके सामने सबसे पहले हमने ऑल्ट की को दबाया है। अब इसे दबाए रखते हुए हम F की दबा रहे हैं। गौर करें कि ऑल्ट की अभी भी दबी हुई है। अब F की दबाने के बाद हम दोनों प्रेस्ड कीज को छोड़ रहे हैं। इस तरह हमने ऑल्ट और F keys को मिलाकर इस्तेमाल किया है।
इस बात का ख्याल रखें कि ऑल्ट की को F के साथ इस्तेमाल करते हुए अगर हम ऑल्ट की प्रेस करते हैं और उसके बाद F की प्रेस करते हैं तो ये तरीक़ा ठीक नहीं है। इस तरह सिर्फ F type होगा।
इसी तरह अगर आप पहले F की प्रेस करते हैं और उसके बाद ऑल्ट की दबाते हैं तो ये तरीका भी ठीक नहीं है। इस तरह भी सिर्फ F type होगा।
इसलिए ख़ास ख्याल रखें कि पहले ऑल्ट की दबाई जाए और इसे दबाए रखते हुए F की दबाई जाए, जैसा कि आप देख रहे हैं। कंट्रोल कीज आप देख रहे हैं कि बिल्कुल बाएं जानिब नीचे कोने में एक की है जिस पर CTRL यानी कंट्रोल लिखा हुआ है।
इसी तरह ये देखिए, ये एक और की है जिस पर भी CTRL लिखा हुआ है। हम इन दोनों कीज को कंट्रोल कीज कहते हैं।
इन दोनों कीज का काम एक ही है और आपकी सहूलत के लिए ये दो जगहों पर मुहैया की गई है।
कंट्रोल की भी ऑल्ट की की तरह नॉन टाइपिंग की है, जिसे हम दूसरी कीज के साथ मिलाकर इस्तेमाल करते हैं।
यूजिंग कंट्रोल कीज देखिए, अगर हमने कंट्रोल की को ए के साथ मिलाकर इस्तेमाल करना है तो उसके लिए आपके सामने सबसे पहले हमने कंट्रोल की को दबाया है। अब इसे दबाए रखते हुए हम ए की दबा रहे हैं।
गौर करें कि कंट्रोल की की अभी भी दबी हुई है। अब ए की की दबाने के बाद हम दोनों प्रेस्ड कीज को छोड़ रहे हैं। इस तरह हमने कंट्रोल और ए की कीज को मिलाकर इस्तेमाल किया है। कैप्स लॉक की। अब आप एक और की देख रहे हैं जिसके ऊपर कैप्स लॉक लिखा हुआ है। इसे हम कैप्स लॉक की कहते हैं।
आमतौर पर कीबोर्ड्स में कैप्स लॉक की की ऑन या ऑफ स्टेट को जाहिर करने के लिए एक छोटी सी लाइट भी होती है।
कैप्स लॉक की को एक मर्तबा प्रेस करने से ये लाइट ऑन हो जाती है और इसी की को दोबारा प्रेस करने से ये लाइट ऑफ हो जाती है, इसीलिए ये भी एक टॉगल की है।
जैसा कि आप देख रहे हैं कि जब कैप्स लॉक की की ऑन होती है तो हर टाइप होने वाला लेटर एक कैपिटल लेटर या अपर केस लेटर होता है।
इसी तरह आप देखें कि अब कैप्स लॉक की ऑफ है और हर टाइप होने वाला लेटर एक स्मॉल लेटर या लोअर केस लेटर है।
ये बात याद रखिए कि कैप्स लॉक की का इफेक्ट कीबोर्ड की सिर्फ अल्फ़ाबेट कीज पर होता है।
यानी इसका effect number keys, function keys और दीगर कीज पर नहीं होता।
शिफ्ट कीज अब जो की आपको नजर आ रही है इसके ऊपर शिफ्ट लिखा है और एक तीर का निशान ऊपर की जानिब जाता हुआ नजर आ रहा है।
ये देखिए, एक और की है जिसके ऊपर भी शिफ्ट लिखा हुआ है। इन दोनों कीज को शिफ्ट कीज कहते हैं।
शिफ्ट की भी ऑल्ट और कंट्रोल की की तरह नॉन टाइपिंग की है जो दूसरी कीज के साथ मिलकर इस्तेमाल होती है।
Using shift keys with characters. आइए हम शिफ्ट की को के के साथ मिलाकर इस्तेमाल करते हैं। आपके सामने सबसे पहले हमने शिफ्ट की को दबाया है। अब इसे दबाए रखते हुए हम के दबा रहे हैं। अब के की दबाने के बाद हम दोनों प्रेस्ड कीज को छोड़ रहे हैं। देखिए, आपके सामने के कैपिटल लिखा हुआ नजर आ रहा है, जबकि कैप्स लॉक की की भी ऑफ है।
जी हाँ, शिफ्ट की जब भी कैप्स लॉक की ऑफ स्टेट में किसी कैरेक्टर की के साथ मिलाकर इस्तेमाल होती है तो एक कैपिटल लेटर लिखा जाता है।
इसी तरह देखिए कि अब कैप्स लॉक की ऑन है। पहले हम शिफ्ट की दबाए बगैर कुछ कैरेक्टर कीज दबा रहे हैं और ये सब कैपिटल लिखे जा रहे हैं।
अब हम कैप्स लॉक की की ऑन रखते हुए शिफ्ट के साथ यही कैरेक्टर कीज दबा रहे हैं और देखिए अब ये सब स्मॉल लिखे जा रही हैं।
मुख्तसरन शिफ्ट कीज अल्फ़ाबेट्स की स्टेट्स को चेंज करने के काम आती हैं, यानी अगर अल्फ़ाबेट्स अपर केस में हैं तो लोअर केस और अगर लोअर केस में हैं तो अपर केस में करने के लिए।
Using shift keys with special symbols. अब जरा इन कीज पर गौर करें। आप देख रहे हैं कि हर की के ऊपर दो दो सिंबल्स लिखे हुए हैं।
हो सकता है कि आपके जहन में यह सवाल उठा हो कि जब ऐसी कोई की दबाई जाती है तो कंप्यूटर को कैसे पता चलता है कि हम दोनों में से कौन सा सिंबल लिखना चाह रहे हैं।
शिफ्ट की ऐसी सूरत हाल से निमटने के लिए भी इस्तेमाल होती है।
देखिए, ऐसे कीज के केस में जिसमें दो दो सिंबल बने हुए हैं, अगर हम नीचे वाला कैरेक्टर लिखना चाह रहे हों तो हम शिफ्ट की के बगैर ये की दबा रहे हैं। सिर्फ इस की को दबाने से नीचे वाला कैरेक्टर लिखा नजर आ रहा है।
और अगर हमें ऐसे ही की का ऊपर वाला सिंबल लिखने की ज़रूरत हो तो देखिए, हमने पहले शिफ्ट की को दबाया है। अब इसे दबाए रखते हुए हम ये की दबा रहे हैं। इस तरह आपने देखा कि हमने शिफ्ट की की मदद से दो दो सिंबल्स वाली कीज को इस्तेमाल करना सीख लिया है।
विंडोज की अगली कीज जो आप देख रहे हैं विंडोज की कहलाती हैं। ये आमतौर पर कीबोर्ड के निचले हिस्से में ऑल्ट की के साथ होती हैं।
विंडोज़ की के ऊपर एक छोटा सा माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ का लोगो बना हुआ है।
इस की के बारे में हम आगे कोर्सेज में तफसील से जानेंगे।
टैब की कैप्स लॉक के साथ आप एक अहम की देख रहे हैं, जिस पर टी ए बी यानी टैब लिखा हुआ है। इसे टैब की कहते हैं।
टैब की एक मर्तबा प्रेस करने से लिखने के दौरान आपका कर्सर कुछ फिक्स्ड नंबर ऑफ स्पेसेस दाएं जानिब चला जाता है।
देखिए, आपके सामने हम वर्चुअल लिख रहे हैं और अब हमने टैब की प्रेस की है और इसके बाद हम यूनिवर्सिटी लिख रहे हैं। आपने देखा कि जब हमने टैब की प्रेस की तो लिखने के दौरान हम कुछ स्पेसेस दाएं तरफ आगे चले गए हैं।
बैक स्पेस की अब जो की आप देख रहे हैं इसे बैक स्पेस की कहते हैं। असल में बैक स्पेस की एक मर्तबा दबाने से बाएं जानिब का एक कैरेक्टर मिटाया जा सकता है।
यानी जिस तरह कागज पर लिखते हुए कोई भी गलती हो सकती है, इसी तरह कंप्यूटर पर लिखते हुए अगर कुछ गलत लिखा जाए तो उसे मिटाने की ज़रूरत होती है। इसके लिए बैक स्पेस की भी इस्तेमाल होती है।
चलिए अब हम वर्चुअल यूनिवर्सिटी का लफ्ज लिखते हैं। ओहो, हमने यूनिवर्सिटी के लफ्ज में तीन वाई गलती से डाल दिए हैं।
जैसा कि आपके सामने स्क्रीन पर वर्चुअल यूनिवर्सिटी लिखा हुआ है, अब हम एक मर्तबा बैक स्पेस की प्रेस कर रहे हैं। देखिए, एक वाई मिट गया है।
इसी तरह हम एक और मर्तबा इसे प्रेस कर रहे हैं और बाएं जानिब का एक और वाई मिट गया है।
एरो कीज कीबोर्ड के दाएं जानिब चार कीज का एक सेट आप देख रहे हैं, जिन पर चार मुख्तलिफ डायरेक्शंस में एरो या तीर के निशान बने हुए हैं।
इनको एरो कीज कहते हैं।
इस की पर तीर का निशान दाएं तरफ को है, इसे राइट एरो की कहते हैं।
इसी तरह ये की जिस पर तीर का निशान बाईं तरफ को है, इसे लेफ्ट एरो की कहते हैं।
देखिए, इस की पर तीर का निशान ऊपर की तरफ है, ये अप एरो की कहलाती है।
और इस की पर तीर का निशान नीचे की तरफ है, ये डाउन एरो की कहलाती है।
आपके सामने पाकिस्तान के मुतालिक कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है, गौर करें, कर्सर दरमियान में है।
देखिए, अप एरो की को एक मर्तबा दबाने से कर्सर अपनी पहली जगह से एक लाइन ऊपर चला गया है।
इसी तरह डाउन एरो की को एक मर्तबा दबाने से कर्सर एक लाइन नीचे चला गया है।
राइट एरो की को दबाने से देखिए, कर्सर एक कैरेक्टर दाएं तरफ चला गया है।
और अब लेफ्ट एरो की को दबाने से कर्सर एक कैरेक्टर बाएं तरफ चला गया है।
इस तरह हमने देखा कि एरो कीज कंप्यूटर पर काम करते हुए दाएं, बाएं, ऊपर और नीचे जाने के लिए इस्तेमाल होती हैं।
एंटर की ऑन नंबर पैड। जैसा कि आप जानते हैं कि न्यूमेरिक पैड के दाएं जानिब एंटर की भी मौजूद है।
इस एंटर की का मकसद ये है कि अगर न्यूमेरिक पैड यूज करते हुए आपको ये की इस्तेमाल करनी हो तो आप इसी पैड पर मौजूद एंटर की यूज कर सकते हैं।
Some other special keys. Arrow keys के ऊपर आप कुछ स्पेशल कीज देख रहे हैं, जिनमें insert, delete, home, end, page up और पेज डाउन की कीज शामिल हैं।
डिलीट की। इंसर्ट की के साथ आप देख सकते हैं कि डिलीट की है।
जिस तरह बैक स्पेस की प्रेस करने से बाएं जानिब का यानी पिछला कैरेक्टर मिटाया जाता है, इसी तरह देखिए अगर हमने अगला यानी दाएं जानिब का कैरेक्टर मिटाना हो तो उसके लिए डिलीट की इस्तेमाल की जाती है।
Home and end keys. Home की किसी भी लाइन के शुरू में जाने के लिए इस्तेमाल होती है।
अब जो की आप हाईलाइटेड देख रहे हैं इसे एंड की कहते हैं। एंड की किसी भी लाइन के आखिर में या एंड में जाने के लिए इस्तेमाल होती है। Page up, page down keys.
Home की के साथ आप देख रहे हैं कि पेज अप की की है।
फ़र्ज़ करें कि हमारा एक डॉक्यूमेंट है जिसके तीन सफ़े हैं और इस वक्त हमारा कर्सर दूसरे सफ़े पर है।
अगर हम पिछले सफ़े पर जाना चाह रहे हों तो देखें, हम इसके लिए पेज अप की की इस्तेमाल कर रहे हैं।
अब हमारा कर्सर पहले सफ़े पर आ गया है। इसी तरह अगर हम अगले सफ़े पर जाना चाहें तो देखिए पेज डाउन की की मदद से हम पिछले सफ़े पर आ गए हैं।
इस तरह पेज अप की की ऊपर जाने के लिए और पेज डाउन की की एक सफ़ा नीचे जाने के लिए इस्तेमाल की जाती है।
प्रिंट स्क्रीन की अगली की जो आप देख रहे हैं वो प्रिंट स्क्रीन की की है।
प्रिंट स्क्रीन की एक ख़ास की है जिसकी मदद से हम कंप्यूटर की स्क्रीन की तस्वीर को वक्ती तौर पर कंप्यूटर में महफूज कर सकते हैं।
स्क्रॉल लॉक की अगली की जो आप देख रहे हैं उसे स्क्रॉल लॉक की कहते हैं।
पॉज ब्रेक की, इसके साथ आप एक और की देख रहे हैं जिसे पॉज या ब्रेक की कहते हैं।
एप्लीकेशन की एक आम की जो अभी तक हमने डिस्कस नहीं की वो एप्लीकेशन की है।
ये एक ऐसी की है जिसको दबाने से स्क्रीन पर कुछ ज़रूरी इंफॉर्मेशन नज़र आती है।
नंबर पैड अब हम कीबोर्ड के दाएं जानिब एक सेट ऑफ कीज देख रहे हैं जिसे नंबर की पैड या न्यूमेरिक पैड कहा जाता है।
आप देख सकते हैं कि न्यूमेरिक पैड, नंबर कीज और मैथमेटिकल सिंबल्स का ग्रुप है।
इसके अलावा इसके ऊपर एक टॉगल की भी मौजूद है जिसे नम लॉक की कहते हैं।
गौर करें कि नंबर कीज के ऊपर कुछ जानी पहचानी कीज के सिंबल भी मौजूद हैं, जिनमें page down, insert, end, delete और पेज अप वगैरह शामिल हैं।
नम लॉक जब नम लॉक की की ऑन होती है तो कीबोर्ड पर मौजूद ये लाइट भी ऑन हो जाती है जो ये जाहिर करती है कि नम लॉक की की ऑन स्टेट में है।
देखिए कि अब चार, दो और आठ की कीज दबाने से यही नंबर्स लिखे जा रहे हैं।
जब नम लॉक की ऑफ होती है तो देखिए कीबोर्ड पर मौजूद लाइट भी ऑफ हो जाती है जो हमें ये बताती है कि नम लॉक की ऑफ स्टेट में है।
देखिए, क्योंकि अब नम लॉक की ऑफ है, इसलिए चार दबाने से नंबर टाइप नहीं हो रहा, बल्कि ये लेफ्ट एरो की का काम कर रही है।
इसके साथ साथ आप देख रहे हैं कि न्यूमेरिक पैड की कुछ कीज पर मैथमेटिकल सिंबल्स यानी प्लस साइन, माइनस साइन बने हुए हैं।
ये कीज मैथमेटिकल ऑपरेशंस के लिए इस्तेमाल होती हैं।
जैसा कि आप जानते हैं कि न्यूमेरिक पैड के दाएं जानिब एंटर की भी मौजूद है। इस एंटर की का मकसद ये है कि अगर न्यूमेरिक पैड यूज़ करते हुए अगर आपको ये एंटर की इस्तेमाल करने की ज़रूरत पड़े तो ये की इस्तेमाल की जा सकती है।
समरी कीबोर्ड बेसिक्स के सेक्शन में अब तक जिन कीज के बारे में आपको बताया गया है, उनके नाम ये हैं। Alphabet keys, space bar, escape key, function keys, number keys and symbols,
Bracket keys,
backslash key,
punctuation keys, alt keys, caps lock key, shift plus number keys,
enter key, control keys, shift key, Windows keys,
tab key,
backspace key,
arrow keys,
alternate enter keys, delete key, end key, page down key, scroll lock key,
home key, page up key, print screen key, pause break key, numeric pad,
application key, num lock key
additional navigational keys.
और मैथमेटिकल ऑपरेशन कीज। हमने कीबोर्ड के बारे में और कीबोर्ड कीज के बारे में बहुत डिटेल से देख लिया है।